हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं साइबर क्राइम्स के बारे में, concerns and implication. Cyber crimes crimes के बारे में अगर हम बात करते हैं तो उसमें Software Piracy यानी किसी भी सॉफ्टवेयर की कॉपी करना और उसका नकली वर्जन डिस्ट्रीब्यूट करना एंड उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। एंड I am sorry, थोड़ा सा मेरा गला खराब है तो आवाज़ की जो क्वालिटी है वो आपको अलग लगने वाली है। Now cyber crimes की अगर मैं बात करूं जिसमें Software Piracy भी आता है, ठीक है। Software Piracy क्या होता है ना, सपोज, अ, कोई अच्छे अच्छे फेमस सॉफ्टवेयर ले लीजिए, तो आप जब कोई सॉफ्टवेयर खरीदते हो तो आपको उसके लिए पेमेंट करनी होती है, लेकिन क्या होता है ना, उसके क्रैक निकालना, because आपको पता ही है इतना एडवांस ज़माना, उसके क्रैक निकालना, क्रैक मतलब फ्री में वो सॉफ्टवेयर आपको मिल जाए। ऑब्वियसली वो उतना इफेक्टिव नहीं होता क्योंकि बहुत सारी अपडेट चीज़ें आपको नहीं मिलती, लेकिन ये एक बहुत ही कॉमन प्रैक्टिस है जिससे आप कह सकते हो आजकल के डिजिटल वर्ल्ड में थ्रेट है। देखो, एक तो यहाँ पे ना दो चार पॉइंट्स होते हैं, जैसे कुछ सॉफ्टवेयर्स बहुत एक्सपेंसिव होते हैं या फिर आप ये कह सकते हैं कि कई सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से वो पर्सन ये सब करता है। बट अगर आप एक ब्रॉडर लेवल पे देखो तो इससे ना बहुत सारे थ्रेट्स होते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि आपने, अगर आपका इंटेंशन कुछ गलत नहीं था, आपने Software Piracy करी, प्रॉब्लम ये है कि इसके जो इम्पैक्ट होते हैं ना, नेगेटिव इम्पैक्ट, वो बहुत ज़्यादा होते हैं। क्या-क्या होते हैं वो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इकोनॉमिक इम्पैक्ट के बारे में। Software Piracy result in substantial economic losses for software developers and global economy. यानी कि जब सॉफ्टवेयर की पायरेसी होती है ना, उसकी वजह से ऑटोमेटिकली इकोनॉमी यानी कि जो हमारी अर्थव्यवस्था है उसमें लॉस देखने को मिलता है, या फिर आप कह सकते हो ग्लोबल इकोनॉमी। सिंपल सा फंडा है, समझाती हूँ। सपोज एडोबी का कोई भी सॉफ्टवेयर ले लीजिए, ठीक है। एडोबी का जब सॉफ्टवेयर यूज होता है, ठीक है, तो कंपनी को पैसा जाता है, ठीक है, कंपनी के पास पैसा गया और कंपनी ने वो ख-, आपको वो सॉफ्टवेयर दिया, लेकिन कंपनी भी रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए कि टैक्स पे करेगी या समहाउ गवर्नमेंट को भी तो वो पैसा देगी ना। अगर कंपनी अर्न कर रही है तो गवर्नमेंट को भी तो पैसा जाएगा, तो ऑटोमेटिकली इकोनॉमी पे अच्छा असर पड़ता है इस सब का। लेकिन अगर किसी ने एक हैक्ड सॉफ्टवेयर यूज़ किया, क्रैक यूज़ किया, तो ऑब्वियसली उसके पास ये सब फीचर्स नहीं होंगे। मतलब आप ये नहीं कह सकते कि वो टैक्स भरा गया या फिर जो भी बेनिफिट सरकार को होता, इकोनॉमी को होता, वो नहीं होता। तो इसीलिए लिखा है कि इकोनॉमिक लॉसेज होते हैं डेवलपर्स के लिए भी और एक ग्लोबल लेवल पर, ठीक है। इससे कंपनी को वो रेवेन्यू नहीं मिलता जो इंसेंटिव्स होते हैं। मतलब जैसे आप सपोज कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर रहे हो तो लोगों को इसमें इंसेंटिव्स मिलता है, फ़ायदा होता है कि आपने ये ढूंढा है, आपने ये काम किया है, तो आपका ये बेनिफिट है, जिससे जॉब लॉस देखने को मिलता है टेक्नोलॉजी सेक्टर में। एक ये चीज़ भी है, अगर उतना पैसा नहीं बनेगा जितना बनना चाहिए क्योंकि सब लोग क्रैक यूज़ कर रहे हैं, तो उसकी वजह से जॉब लॉस जैसी चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। फिर है सिक्योरिटी रिस्क।
Illegitimate software often lack security updates and patches. Generally जो भी सॉफ्टवेयर होते हैं ना उसके अंदर अपडेट्स होते हैं, ठीक है, ताकि आपकी सेफ्टी और सिक्योरिटी का ध्यान रखा जाए, जिससे कोई भी मैलवेयर जो आपके डाटा को ब्रीच कर सकता है, आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन निकाल सकता है, हैकिंग हो सकती है, उस सबसे आपको बचाते हैं जो एक्चुअल सॉफ्टवेयर होते हैं। लेकिन जब आप इलेजिटिमेट सॉफ्टवेयर यूज करते हो तो उससे ये सारी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। Cyber criminals can exploit these vulnerability to compromise system and steal sensitive information. जो साइबर क्रिमिनल्स होते हैं ना वो इन वल्नरेबिलिटीज को क्या करते हैं, कॉम्प्रोमाइज करते हैं, ठीक है, एंड जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन होती है उसको भी स्टील करते हैं। समझ में आई बात? तो यहाँ पे क्या हुआ ना, जो भी किसी की भी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन होगी, जो भी किसी का भी आप कह सकते हो कि उसकी सिक्योरिटी के साथ खतरा रहेगा, क्योंकि वो सॉफ्टवेयर उनकी जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है वो भी निकाल सकते हैं। Intellectual property violation, software piracy infringes on the intellectual property right of software developer. देखो मैं आपको एक बात बताती हूँ, सपोज मैंने आज एक सॉफ्टवेयर डेवलप करा, ठीक है, मैंने एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया, एच ए सॉफ्टवेयर डेवलप किया, एग्जाम्पल के लिए समझा रही हूँ, ऐसा कोई सॉफ्टवेयर नहीं है। तो यहाँ पर क्या होगा ना, तो ये मेरा खुद का राइट है, आप समझ रहे हो, ये मेरी प्रॉपर्टी है because मैंने इसको डेवलप करा है। एग्जाम्पल लीजिए, पेपर में आपने कुछ काम किया, ठीक है, आपने कोई मेहनत करी प्रोजेक्ट में और कोई सामने वाला बंदा उसको कॉपी करके ले गया, ना आपको उसका कोई बेनिफिट हुआ, ना आपको पता चला कि किसने लिया, ना आपको कोई रॉयल्टी मिली, आपको कितना बुरा लगेगा, आपको अप्रिसिएशन भी नहीं मिला, चलो पैसे तो दूर की बात है, तो आपको थोड़ा तो बुरा लगेगा ना। तो यहाँ पे मैंने ये सॉफ्टवेयर बनाया, लेकिन किसी ने because इसको कॉपी कर लिया तो मुझे इससे कोई बेनिफिट नहीं हुआ। तो ये क्या हुआ, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, ये मेरी प्रॉपर्टी है, इस पे आप कह सकते हो ये एक you know जिसे कहते हैं खंडन है उसका, ठीक है, जिससे हम अपनी जो क्रिएशन है या इनोवेशन है उसको फर्दर आगे जाके बचा नहीं पाते हैं। देखने में आपको लगेगा कि हाँ ये तो लेक्चर वाली बात है, लेकिन सोच के देखिए तो ये एक बड़े लेवल पे बहुत प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है, ठीक है। इससे क्या होता है ना, copyright principles, intellectual property law, ये सब ना ऑटोमेटिकली खत्म से हो जाते हैं। आपका किसी ने सॉफ्टवेयर जो आपने इतनी मेहनत से बनाया, सालों मेहनत करी, कॉपी करके किसी ने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया कहीं कहीं पे, तो आपको कोई फायदा ही नहीं हुआ, तो वो एक चीज़ हो गई, ठीक है। Unfair competition, companies that engage in software piracy can undercut legitimate business by offering lower prices, negatively impacting fair competition in the market. वो कंपनी जो Software Piracy में इन्वॉल्व होती है, ठीक है, जिनका कोई भी रोल होता है Software Piracy में, वो एक्चुअल जो बिजनेस होते हैं ना, लेजिटिमेट बिजनेस जो होते हैं, उनको खत्म कर देती है, उनको अंडरकट मतलब उन पे खंड, उनका खंडन कर देती है। सपोज आप जो एक्चुअल सॉफ्टवेयर बना रहे हैं वो पैसा कमाते, अच्छे तरीके से पे करते, लेकिन अब एक नई कंपनी आ गई जो सस्ते में बेच के, चुपचाप बेच के, उस जो कंपटीशन है वही बहुत गलत हो रहा है, क्योंकि खुद का भी नहीं है सॉफ्टवेयर उसका, लेकिन वो बेच रहा है, है ना।
Then global reach, cyber crimes including software piracy can be committed across borders, making them difficult to investigate and prosecute. मतलब इसने क्या बोला, कई सारे साइबर क्राइम्स जिसमें Software Piracy आ गई, वो अक्रॉस बॉर्डर ये चीज़ होती है जिससे उसको इन्वेस्टिगेट करना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है, प्रोसिक्यूट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। This global nature of cyber crimes highlight the need for international cooperation and legal framework. Cyber crime जैसे कि Software Piracy हो गई, वो बॉर्डर के अक्रॉस, यानी कि ऐसा तो है नहीं कि कोई एक ही कंट्री में ये हो रहा है। अब सपोज एग्जाम्पल दे रही हूँ मैं, कोई कंपनी है जो बाहर की है, हम उसके सॉफ्टवेयर को यूज़ कर रहे हैं फ्री में, एग्जाम्पल दे रही हूँ, तो क्या हुआ, हमने भी तो ग्लोबल लेवल पर एक वो कराया ना कि प्राइ पायरेसी या कॉपी कराया। सो इसमें Software Piracy हो रही है कमिटेड अक्रॉस बॉर्डर, जिससे इन्वेस्टिगेट करना भी थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। सेम कंट्री में तो बहुत जल्दी डिटेक्ट कर लोगे आप क्या हो रहा है, बहुत सारे हैकर्स बैठे हैं, बहुत सारे लोग बैठे हैं, कई बार दूसरी कंट्रीज में डेप्थ में पता लगाना मुश्किल होता है। So this global network of cyber crime highlight the need for international cooperation. यहाँ पे कहीं ना कहीं ये बात हमारे सामने आती है कि ज़रूरत है कि कंट्रीज आपस में साथ में आए, एक इंटरनेशनल कोऑपरेशन की ज़रूरत है कि सब मिलके काम करें, एंड ऑब्वियसली लीगल फ्रेमवर्क, ऐसी चीज़ें डिज़ाइन होनी चाहिए जिससे ये प्रॉब्लम खड़ी ना हो। उसके बाद आते हैं कॉपीराइट प्रोटेक्शन पे, ठीक है। अब ये रेमेडीज़ क्या है, यानी कि ये तो हमने प्रॉब्लम्स डिस्कस कर ली, but how can we actually solve these things. सबसे पहले है copyright protection. Copyright laws grant software developers exclusive right to their creation. Copyright laws क्या करते हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपर्स को ये राइट देते हैं क्रिएशन का, ठीक है। कंपनीज इन लॉज को यूज कर सकती हैं ताकि लीगल एक्शन ले सकें, किसके अगेंस्ट, सॉफ्टवेयर पायरेट्स के अगेंस्ट। मतलब कंपनी के पास वो कंपनीज इन लॉज को यूज करके, जो लॉज बने हुए हैं, वो कोई भी पर्सन जो उनके सॉफ्टवेयर को कॉपी कर रहा है उसके अगेंस्ट एक्शन ले सकती है, ठीक है। And copyright infringement cases, YouTube पे भी तो होता है, किसी ने किसी की वीडियो कॉपी करके डाल ली और बहुत सारे व्यूज हैं, और नहीं भी है व्यूज, बट आप कॉपी करके क्यों डाल रहे हो किसी की वीडियो, उससे क्या हो सकता है, आपका चैनल बंद हो सकता है। सो ये, ये जो इन्फ्रिंजमेंट केसेस होते हैं ना, इससे क्या होता है, इनफैक्ट कई बार तो क्रिमिनल चार्जेस भी लग सकते हैं कि आपने एक बहुत ही बड़ा गुनाह किया है, गलत तो है ही, लेकिन अगर ये कई बार इतना बड़े लेवल पे पहुँच जाता है कि आप पे क्रिमिनल चार्जेस भी लग सकते हैं, ठीक है। Digital millennium copyright act DMCA, United States में अगर हम बात करें, डीएमसीए क्या करता है, डीएमसीए एक लीगल टूल प्रोवाइड करता है Software Piracy को सॉल्व करने के लिए, ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो अब इन्होंने क्या करा, इसमें क्या होता है, वो टेक डाउन नोटिसेस भेजते हैं। मतलब किसी वेबसाइट ने एक लिंक लगा दिया, ये लिंक लगा दिया कि भाई ये लिंक है सॉफ्टवेयर्स के, आप डाउनलोड कर लीजिए, अपनी ऑडियंस के लिए उन्होंने ये लिंक लगा दिए। तो डीएमसीए उनको नोटिसेस भेजते हैं उन वेबसाइट्स को कि भाई जो भी आपने लिंक लगाए हैं जिसमें पायरेटेड सॉफ्टवेयर के बारे में आपने बताया है, उसको आप नीचे कर लीजिए, मतलब उसको आप हटा लीजिए।
एंड उसके अलावा वो क्या करता है, ऑनलाइन सर्विसेज प्रोवाइडर्स, जो भी सर्विस प्रोवाइडर करते हैं उनको ये भी कहता है, ये राइट भी देता है कि आप एक्शन ले सकते हैं अगर कोई भी पर्सन कॉपी कर रहा है। आप समझ रहे हैं, बड़े लेवल पे चीज़ें हो रही है, ये बहुत ज़रूरी भी है, अदरवाइज कोई किसी से डरेगा ही नहीं। आराम से अभी भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं बड़े आराम से लिंक देती हैं, प्रोग्राम्स के लिंक देती हैं। क्यों देती हैं? प्रोग्राम के लिंक देने में प्रॉब्लम क्या है? बट देखो, जो कंपनी है, जब आप किसी कंपनी का सब्सक्रिप्शन लेते हो, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको नेटफ्लिक्स का एग्जाम्पल देती हूँ, नेटफ्लिक्स पे इतने सारे शोज आते हैं, ठीक है, लेकिन कई लोग उसको डाउनलोड करके वीडियो रिकॉर्डिंग करके उसको बेचना शुरू कर देते हैं कि ये फ्री में देख लो या दस रुपये में सारे प्रोग्राम देख लो। तो अब क्या हुआ, अब नेटफ्लिक्स पे जब जाते तो वहाँ पे ऑब्वियसली वहाँ के लोगों को, इकोनॉमी, हर एक चीज़ को फ़र्क पड़ता। लेकिन जब आपने फ्री में डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू कर दिया, ऐसे लिंक लगाने शुरू कर दिए, तो लोगों को वो सब्सक्रिप्शन अमाउंट तो देना ही नहीं पड़ रहा, वो फ्री में देख रहे हैं, है ना। लेकिन उसका नुकसान कंपनी और इकोनॉमी को हो रहा है, एंड ऑब्वियसली लोगों को भी हो रहा है क्योंकि उनकी जॉब भी जा रही है। Software developer often use end user licence agreement, यानी कि जो सॉफ्टवेयर डेवलप करते हैं वो एंड यूजर लाइसेंस एग्रीमेंट यानी ई यू एल एज यूज करते हैं, ये बताने के लिए कि हमारा सॉफ्टवेयर आप किस तरह से यूज कर सकते हैं। और अगर आपने ये जो एग्रीमेंट है इसको वायलेट किया, इसको फॉलो नहीं किया, जो चीज़ें आपको करनी चाहिए थी आपने नहीं करी, तो लीगल एक्शन आप पे हो सकता है। जैसे कि कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक करने वाला आप पे लग सकता है कि आप देखो एक कॉन्ट्रैक्ट बना, ठीक है, सॉफ्टवेयर डेवलपर ने बनाया ये कॉन्ट्रैक्ट कि आप ये ये चीज़ें कर सकते हो, आप किसी ने उसको उस तरह से यूज़ नहीं करा, किसी और तरीके से यूज़ किया, तो उसके ऊपर कॉन्ट्रैक्ट के ब्रीच का क्लेम लग जाता है, जो कि बहुत ही गलत है। फिर है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एनफोर्समेंट एजेंसीज। कई ऐसी कंट्रीज हैं, आप मान सकते हैं कई ऐसी स्पेशलाइज एजेंसीज हैं जो एनफोर्स करती हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। मैंने बताया ना, अगर मैंने कोई सॉफ्टवेयर प्रोड्यूस किया तो वो मेरी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, ठीक है। और ये कंट्रीज क्या करती हैं, ये देखती हैं कि कहाँ पे प्राइवेसी हो रही, सॉरी पायरेसी हो रही है, कहाँ पे सॉफ्टवेयर को गलत तरह से यूज़ कर रहे हैं या डिस्ट्रीब्यूट करा जा रहा है, ठीक है। फिर है international cooperation. Due to global nature of cyber crimes, क्योंकि ये एक कंट्री या स्टेट की बात नहीं है, जो साइबर क्राइम्स होते हैं या आपके पायरेटेड चीज़ों को डिस्ट्रीब्यूट करना, सब कुछ ग्लोबल लेवल पर होता है, तो इंटरनेशनल कॉपरेशन बहुत ज़रूरी है, ठीक है। कई ऐसी ट्रीटीज या एग्रीमेंट जैसे कि trade related aspects of intellectual property rights, आपको अगर ये याद नहीं रखनी तो आप इसके मेन क्रक्स याद रख लीजिए कि ये क्या करेंगी। जैसे कुछ एजेंसीज क्या करेंगी, वो मतलब वो कॉपरेशन करती हैं आपस में कि अक्रॉस बॉर्डर अगर पायरेसी हो रही है तो क्या करा जा सकता है, उस पर चर्चा, उसको डिस्कस करना, उसको ठीक करना, ठीक है। फिर आते हैं डिजिटल राइट्स मैनेजमेंट DRM पे।
DRM technologies are used to protect software by controlling access and preventing authorized copying. ऐसी बहुत सारी टेक्नोलॉजीज हैं जो सॉफ्टवेयर को बचाती हैं। कैसे? एक्सेस देने से, एंड कोई भी अगर अनऑथराइज कॉपी करेगा वो पता लगा लेती है, ठीक है। इसने क्या बोला, अ, कई कंपनीज इसको मान सकते हैं कि वैसे तो ये थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल टूल है क्योंकि हर टेक्नोलॉजी में ना साइड इफेक्ट्स, साइड इफेक्ट कह सकते हैं, कॉन्स भी होते हैं। मतलब आपने उसको कॉपी का तो पता लगा लिया लेकिन कई बार वो प्राइवेट डाटा भी ब्रीच हो जाता है, तो वो सब चीज़ों को देखते हुए कई चीज़ें मानी भी जाती हैं, कई चीज़ें नहीं भी मानी जाती, ठीक है। फिर आते हैं education and awareness. Raising awareness about the negative consequences of software piracy can discourage individual and organization from engaging in such activity. इसने क्या बोला, जब आप अवेयरनेस स्प्रेड करते हो किसके बारे में, नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में, मतलब अगर आप देखो, मैं आपको एक सिंपल सी बात बताऊँ, जब तक आपको ये नहीं पता होगा ना कि क्या-क्या नेगेटिव इम्पैक्ट है जो आप अगर सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो उसके, तब तक तो हमें लगता है कोई बात नहीं यार, हमें फ्री में मिल रहा है, सामने वाला तो पैसे दे ही देगा, तो हम कोई ऐसे बड़ा क्राइम थोड़ी कर रहे हैं, हम तो अपनी पढ़ाई के लिए यूज़ कर रहे हैं। मैं समझती हूँ ये चीज़ें, लेकिन जब तक आपको रीज़न नहीं पता होगा ना कि अगर आप ये कर रहे हो तो उससे क्या-क्या नेगेटिव इम्पैक्ट हो सकता है, इनफैक्ट आपकी खुद की प्रिवेसी पे भी बात आ सकती है, तब तक ना लोगों को पता नहीं चलेगा और ये चीज़ें उतनी नहीं रुकेंगी। तो इसीलिए अवेयरनेस रेज करना बहुत ज़रूरी है अबाउट द नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस कि क्या चीज़ हो रही है, क्यों हो रही है और किस तरह से हम लोगों को you know encourage कर सकते हैं कि भाई आप प्रिवेसी ना करें और डिस्करेज, अ, मतलब सॉरी प्रिवेसी कह रही हूँ, पायरेसी ना करें, बार बार गलत वर्ड यूज हो रहा है। एंड डिस्करेज जो है मतलब आप इंडिविजुअल्स को, ऑर्गेनाइजेशन को ऐसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होने के लिए मना करिए, ठीक है। एजुकेशनल कंपेन्स जो होते हैं वो भी लीगल ऑल्टरनेटिव्स ऑफर करते हैं पायरेसीज, पायरेसीज के लिए, ठीक है। So this was all about your cyber crimes concerns and implication. ये आपका जो ICT का टॉपिक है इसकी सारी वीडियोस playlist में मिल जाएंगी। कुछ playlist यूनिवर्सिटीज़ के अकॉर्डिंग है, कुछ कॉमन playlist है, कुछ एंट्रेंस एग्जाम्स की playlist है, तो उसको ज़रूर देखिएगा। You will find many useful videos. कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे पूछिएगा कमेंट सेक्शन में। एंड अगर वीडियो अच्छी लगी तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत सारे बच्चे हैं जो वीडियोस देखते हैं बस सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि मुझे भी और ज़्यादा मोटिवेशन मिले वीडियोस बनाने के लिए। Thank you so much, have a nice day, I will see you next time in the next video.